मैं एमभी शुतपा आज आप लोग के सामने लेके आई हूँ ताज महल ताज महल का जानकरी है इस वीडियो पे पूरा वीडियो देखना ताज महल का तोड़ा जानकरी भी आप लोग को मिल जाएगा इस वीडियो से इस गेट है ताज महल का जो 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 मैं भी जा रही हूं जो इस गेट से अंदर जा रही हूं यह लाइन है एंट्री लाइन है शो लोग आगे इस गेट में यहां से अब अंदर जाओंगी ताज महल का ताज महल के अंदर जाने के लिए एक आईडी प्रूप राखना चाहिए बीना आईडी प्रूप अपको अंदर नहीं जाने देंगे यहां पर आईडी प्रूप चेक होते है जा सकते हैं लेकिन कैमेरा और मॉबायल का स्टैंड अलाओं नहीं है अंदर लाने के लिए एस्ट गेट में बहुत सारी ताज महल का फोटो लागा हुआ है उराना वाला दीन का भी फोटो यहां पर है और एस्ट गेट ताज महल का टीकिट ओन लाइन में कर सकते है आप लोग और ओफ लाइन में भी होते हैं लेकिन ओफ लाइन में बहुत ही लंबा लाइन है अब ताज महल का टीकिट है 250 रूपीज 2016 में लास्ट आया, चार पज़ बर आई हूँ मैं ताज महल पे, 2016 में लास्ट आई, फिर मैं आई, ताज महल देखने के लिए एक दिन टाइम लागेगा, वान डे टाइम लागेगा ये ताज महल देखने के लिए, एक दिन तो टाइम लगते है, लेकिन मैं हापे राव टाइ किया ओनलाइन टिकेट किया है और लाइन पर ख़ड़ा हूं समान चेक अप हुआ है फिर वापस एक समान डिकोजिट करने गई ताज महल पर कैमेरा का कोई चार्ज नहीं लागते है आगे इस गेट आगे मैं इस गेट में अब अंदर जाओंगी आगे इस गेट से जब अंदर आएंगे और सामने ताज महल है वो नजारा बहुत ही अच्छा लगते है जितना बार आऊगे फुराना नहीं होगा बहुत ही अच्छा लगते है बहुत ही अच्छा लग कि मैं 2060 में इसी गेट से आई यह एक्च्वाली में गेट है ताज महल निर्मान किया है साजाहर उनका बीबी ममताज के नाम पे यह ताज महल बनाया है यह सब्तम आस्चार जो है वाल का ताज महल पीछे इसी जगा पे अंदर जाने वाला एक टिकीट है एक 45 रूपीज टिकीट बाहर इस तरफ नीचे तरफ आ सकते है और अंदर आने के लिए इसी जगा पे आने के लिए और 400 का 200 का टिकीट चाहिए चलो आ गई ताज मिल के ओपर चड़ गई ओपर में चड़ गई अब अंदर जाओंगी यह कबर दिखना है साजान और मंताज का ओपर चलने वाला रास्तर है शीरी है आगी ओपर आगी तीछे जो गेट दिखाई दे रही है उसी गेट से अंदर जाना पड़ेगा यह पीछे वाला साइड में आ गई यह पीछे वाला है देखो यह ताज मेहल का पीछे वाला साइड है पीछे यह देखो यह मुना रिभार ताज महल निर्मान के लिए बीस हजार स्रमिक लगा है और बारा साल टाइम लगा है यह ताज महल कम्पीट करने के लिए पाइब टाइम इस बार लेके ताज महल पे आई देखो पीछे यह यह योगुना रिभार है एक्चुली ताज मल है समराट साजाहन की बीबी ममताज का समाधी जब समराट साजान का भी मौत हो गए है तब उनका पुत्रों उनका भी समाधी ममताज की समाधी के पास में लगाया है चुट्टी का दिन होगा तो बहुती भीड आयते हैं आज चुट्टी का दिन है फॉलिडे है इसलिए बहुती क्राउडी है यह पर और इस साइड सेडो है इसलिए बहुती लोग है बहुती धूप है आज वेदार बहुती क्लियार है बहुत अच्छा है वेदार और कभी बहुत तेज है गई हूँ बहुत सारी इंडिया का फेमास जागा घुम रही हूँ और एक फेमास जागा है ताज महल आकरा तो यह ताज महल देखने के लिए मैं एक लिए आ गई बहुत सारी आडवेंचर वाला ऐसा ही बहुत खुबसूरत वीडियो लेके मैं इस चैनल पर आओंगी आप ल शेत्रों लेके मैं नीचे नहीं जाओंगी यहां से नीचे उतर के मैं जल्दी चली जाओंगी जहां पर मेरा कार पार्किंग है उसी जगा पे देखो यहां से इस्ट गेट है एक्चुली यह गेट ही है एक्चुली यह गेट ही है में गेट बहुत सारी एंगेल से मैं ताजमल का फोटो लिया है बहुत अच्छा लग रहे है इस जगा से वीडियो बहुत ही अच्छा आ रहे है बहुत ही धूप है तेज धूप है आज फोटो बहुत अच्छा आ रहे है इसलिए देखो इसी एंगेल से भी ताजमल को बहुत ही खुप प्सुरत लग रहे हैं मैक्समाम लोग जानते हैं ये दिल्लिपी है ये दिल्लिपे नहीं है ताजमल है यूपीपी बहुत अच्छा लग रहे है ये ताजमल में हूँ बहुत अच्छा रहे है इस जगा से फोटो इतार बहुत अच्छा है बहुत धूप है तेज धूप है और बहुत सुन्दर छोबी फोटो भी बहुत अच्छा रहे है कि रहे है कि अच्छा है बहुतफ मु度ाम प्लाओ कर देत हैardi कि रेंड से फीडिते थे कि अच्छा रहे है आः कि व inm い झाल झाल जाते हैं आप लोग को एक किलो मेटार अंदर ही है ताज महल 20 रुप्या करके लेते हैं यह इस्ट गेट है इस्ट गेट का पार्किंग एरिया है यहाँ पर गारी पार्किंग होते हैं हंडेड रुपीज लेते हैं और यह शैटल जो कार है यह एक किलो मेटार अंदर जाएगा पूरा गेट के समने ही यह उतर देंगे मैं एमबी शुतोपा नेक्स्ट वीडियो पे ले क्या होंगी शमराठ आगबर का समाधी यहाँ पर है आगबर का समाधी देखने के लिए सब्सक्राइब करना माउंटेन ब्लॉग शुतोपा झाल